Hello friends, welcome to AD helpline. Last video में मैंने dr trust का एक bp monitor को unboxing किया था। देख सकते हैं ये है वो monitor, doctor trust smart 101 bp monitor. इसके साथ वन ईयर का warranty आता है, लेकिन अगर आप इसे ऑनलाइन registration करते हैं dr trust के वेबसाइट पे तो आपको एक्स्ट्रा फोर इयर्स का warranty मिलता है। देखिए ये है वो फिजिकल warranty कार्ड। इस कार्ड के मदद से आपको वन ईयर का warranty मिलेगा, लेकिन अगर आप इसे ऑनलाइन registration करते हैं तो आपको एक्स्ट्रा फोर इयर्स यानी टोटल फाइव इयर्स का warranty मिल जाएगा। इसे करने के लिए इस बॉक्स में ऐसा एक लीफलेट आप देख सकते हैं, यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है। लीफलेट का इस साइड में आप देख सकते हैं, अगर आप इसे फ्लिपकार्ट से परचेस करते हैं तो इस साइड में जाके ये क्यूआर कोड स्कैन करके आप इसका रिव्यू दे सकते हैं और इसे स्कैन करके आप इसका warranty registration कर सकते हैं। और अगर आप अमेज़न से परचेस करते हैं तो इस साइड में देख सकते हैं आप दो क्यूआर कोड है। बड़ा वाला जो क्यूआर कोड है इसे स्कैन करके आप रिव्यू दे सकते हैं प्रोडक्ट का अमेज़न पे, और लेफ्ट साइड का जो छोटा वाला क्यूआर कोड है उसे स्कैन करके इसे भी ऑनलाइन रजिस्टर कर सकते हैं। क्यूआर कोड को स्कैन करने के लिए आपका मोबाइल पे अगर क्यूआर कोड स्कैनर है तो उसे ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद इस क्यूआर कोड को स्कैन कर लीजिए। अगर आपके पास क्यूआर कोड स्कैनर नहीं है तो भी चलेगा, ये वेबसाइट जो है इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा। चलिए हमने स्कैन कर लिया है वेबसाइट को। अब गो टू वेबसाइट पे जाते हैं। इस प्रोडक्ट को ऑनलाइन registration करने के लिए आपको कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए होगा, जैसे कि order ID, purchase date, product name etcetera. और ये सारा इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगा आपका जो प्रोडक्ट है उसका जो बिल है उसमें। और अगर आपने फ्लिपकार्ट से परचेस किया, किया है तो उसका तो जो पीडीएफ फॉर्मेट में बिल है वो तो आपका मेल में भेज देते हैं। और अगर आप इसे अमेज़न से परचेस करते हैं तो अमेज़न ऐप में जाइए, योर ऑर्डर सेक्शन में जाके जो प्रोडक्ट आपने ऑर्डर किया था वहाँ पे ये देखिए doctor trust dual talking automatic monitor, इस पर सिलेक्ट करना है। और ये मुझे डिलीवरी मिला है टेंथ अगस्त को। यहाँ पे इसे सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद थोड़ा नीचे स्क्रॉल कीजिए। स्क्रॉल करने के बाद आप यहाँ पर कुछ ऑप्शंस देख सकते हैं। यहाँ से आप जो डाउनलोड इनवॉइस नाम का एक ऑप्शन है उसे क्लिक कीजिए। उसे क्लिक करते ही आपका प्रोडक्ट का जो बिल है उसे डाउनलोड कर सकते हैं आप। यहाँ पे इनवॉइस सिलेक्ट कीजिए। इनवॉइस सिलेक्ट करने के बाद थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन कीजिए। यहाँ पे डाउनलोड डॉक्यूमेंट एक ऑप्शन देख सकते हैं आप, यहाँ पे क्लिक कीजिए।
इसे क्लिक करते ही आपका प्रोडक्ट का जो बिल है वो पीडीएफ फॉर्मेट में आपका मोबाइल पे डाउनलोड हो जाएगा। देखिए ये रहा वो बिल। आप यहाँ से आपका जो प्रोडक्ट डिटेल्स है, ऑर्डर आईडी, ऑर्डर डेट, ये सारे चीज़ देख सकते हैं। और बॉक्स के ऊपर जो स्टिकर रहता है अमेज़न का, वहाँ पे भी इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगा, लेकिन कभी-कभी वहाँ पे इंफॉर्मेशन जो है वो उतना क्लियर नहीं होता है, इसलिए मैंने ये डाउनलोड करके दिखाया आपको। यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पे ऑर्डर आईडी या ऑर्डर नंबर देख सकते हैं, उसके बाद ऑर्डर डेट, ये सारे इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए होगा जब आप इसे ऑनलाइन registration करेंगे। चलिए हमने क्यूआर कोड को स्कैन करके इस वेबसाइट पे चले आए हैं और इस वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा, आप वहाँ से इस वेबसाइट पे डायरेक्ट जा सकते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, on this page you can register for warranty extension within fifteen days of purchase, यानी आपको जिस दिन डिलीवरी मिलेगा उससे लेके 15 डेज़ के विदिन ही आपको ये registration करना है, तभी आपको warranty एक्सटेंशन मिलेगा। अगर आप ज़्यादा देर कर देते हैं 15 डेज़ से भी ज़्यादा, तो आपको ये warranty नहीं मिलेगा। देखिए यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन देना होगा आपको, जैसे कि आपका ईमेल आईडी, आपका full name, first name, last name, mobile number, city, कौन सा ब्रांड का आप परचेस किया है, date of purchase, product purchased, कहाँ से परचेस किया है, ऑर्डर आईडी और सीरियल नंबर। ये प्रोडक्ट का जो है सीरियल नंबर वही यहाँ पे देना है। देखिए मैंने यहाँ पे ईमेल आईडी डाल दिया है। ईमेल आईडी डालने के बाद यहाँ पे सैल्यूटेशन से आप सिलेक्ट कर लीजिए, मिस्टर मिसेस डॉक्टर जो भी है। इसके बाद आपका फर्स्ट नेम डाल दीजिए। नेक्स्ट यहाँ पे आपका लास्ट नेम डाल दीजिए।
इसके बाद आपका मोबाइल नंबर यहाँ पे देना होगा। देखिए मैंने मोबाइल नंबर भी एंट्री कर दिया है। इसके बाद आपका सिटी नेम वो भी यहाँ पे देना होगा। यहाँ पे देख सकते हैं ब्रांड परचेस्ड करके एक ऑप्शन है, क्योंकि हमने dr trust का मॉडल परचेस किया है इसलिए dr trust को मैंने सिलेक्ट कर दिया है। इसके बाद आपको डेट ऑफ परचेस यहाँ पे एंटर करना पड़ेगा। डेट ऑफ परचेस आप जो आपका बिल है वहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे जो ऑर्डर डेट एक है, अगर इससे लेके जिस दिन आप इसे ऑनलाइन registration करते हैं उस दिन तक अगर 15 डेज़ नहीं हुआ है, 15 डेज़ से कम है, तो आप उस डेट को ही यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। और अगर आपका जो ऑर्डर डेट है उससे लेके जिस दिन आप एंट्री कर रहे हैं वेबसाइट पे उस दिन तक अगर 15 डेज़ क्रॉस हो चुका है, यानी आपको डिलीवरी लेट मिला है, तो जिस दिन आपको डिलीवरी मिला है आप उस डेट को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद प्रोडक्ट परचेस्ड, यहाँ पे आपका प्रोडक्ट का नेम लिखना पड़ेगा और ये आप आपका जो बिल है वहाँ पे देख सकते हैं। देखिए आपका बिल पे आप जाएंगे तो प्रोडक्ट का जो डिस्क्रिप्शन पार्ट है इसे आप डायरेक्ट कॉपी कर सकते हैं। देखिए मैंने ये पूरा सेक्शन को कॉपी कर लिया है। आप यहाँ पे इसे पेस्ट कर दूंगा। देखिए ये पेस्ट हो चुका है। इतना ज़्यादा टाइप करने की ज़रूरत नहीं है, आप कॉपी भी कर सकते हैं यहाँ से। इसके बाद परचेस फ्रॉम, परचेस्ड फ्रॉम यानी आप कौन सा वेबसाइट से इसे परचेस किया है, यहाँ पे ड्रॉप डाउन मेनू से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ के, यहाँ पे देखिए dr trust, Amazon, Flipkart, Snapdeal बहुत ऑप्शन है। क्योंकि मैंने अमेज़न से परचेस किया था इसलिए अमेज़न सिलेक्ट कर देता हूँ। इसके बाद आप देख सकते हैं ऑर्डर आईडी और नंबर, ये भी आपको आपका जो बिल है वहाँ पे ही मिलेगा। यहाँ पे देख सकते हैं आप ऑर्डर नंबर, इस सेक्शन को आपको कॉपी करना है या आप देख के भी टाइप कर सकते हैं। ये जो ऑर्डर नंबर है इसे मैं लॉन्ग प्रेस करके कॉपी कर लूँगा। देखिए मैंने इसे कॉपी कर लिया है। अब यहाँ पे आके इसे पेस्ट कर दूँगा।
नेक्स्ट आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको देना होगा आपका प्रोडक्ट का सीरियल नंबर, और ये जो सीरियल नंबर है ये आपको प्रोडक्ट का बैक साइड पे जो बैटरी चेम्बर है वहाँ पे मिलेगा। यहाँ पे देख सकते हैं सीरियल नंबर 1012 ऐसा शुरू हुआ है। ये पूरा नंबर आपको वहाँ पे डालना पड़ेगा और ये नंबर आपको एक्यूरेटली डालना पड़ेगा, इसलिए इसे एंटर करने के बाद दोबारा चेक कर लीजिए। यहाँ पे लिखा हुआ है सीरियल नंबर, दूसरा कोई प्रोडक्ट dr trust का है वहाँ पे एस एन नंबर भी लिखा हो सकता है, तो आप ये दोनों सेम ही है, सीरियल नंबर और एस एन नंबर। देखिए ये डालने के बाद और कुछ इन्फॉर्मेशन देने की अब ज़रूरत नहीं है, आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करना पड़ेगा। यहाँ पे देख सकते हैं a copy of your responses will be emailed to the address that you provided, यानी आप यहाँ पे जितने भी इंफॉर्मेशन डाल रहे हैं वो आपको दोबारा मेल करके सेंड कर देगा dr trust की तरफ से। अब आपको सबमिट करना है। देखिए मैंने सबमिट कर दिया है। इसके बाद कैप्चर कोड के जगह यहाँ पे कुछ फ़ोटोज़ को सिलेक्ट करना है आपको। यहाँ पे कुछ पिक्चर्स दिया हुआ है, यहाँ पे जितने में भी चिमनी का फ़ोटो है उसे आप सिलेक्ट कीजिए। सिलेक्ट करने के बाद वेरीफाई पे क्लिक कर दीजिए। देखिए मैंने सिलेक्ट कर लिया है, आप वेरीफाई पे क्लिक करना है। देखिए यहाँ पे सक्सेसफुली रजिस्टर हो चुका है हमारा प्रोडक्ट। यहाँ पे लिखा हुआ है thank you for your purchase, your warranty is registered. यहाँ पे नंबर वन पे लिखा हुआ है if you have entered all details correctly and within fifteen days of purchase. और नंबर टू पे लिखा है you do not need any warranty certificate and we have recorded your details. यानी जो एक्सटेंडेड warranty पीरियड है इसके लिए आपको दूसरा कोई warranty सर्टिफिकेट नहीं मिलेगा। आपका जो प्रोडक्ट है उसका सीरियल नंबर से ही वो लोग वेरीफाई कर लेंगे आपका प्रोडक्ट warranty पीरियड में है या नहीं। अगर आपने अभी तक dr trust का bp monitor जिसे मैंने अनबॉक्स किया था वो वीडियो नहीं देखा है तो उसे ज़रूर देखें, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा और इस वीडियो के एंड स्क्रीन में भी आप उसका लिंक देख सकते हैं। registration कंप्लीट होने के तुरंत बाद dr trust के तरफ से आपने जो मेल आईडी यहाँ पे एंटर किया था उसमें आपने जो भी सारा इन्फॉर्मेशन एंटर किया है उसका एक कॉपी भेज दिया जाएगा। आप यहाँ से वेरीफाई कर सकते हैं कि आपने कोई रॉन्ग इन्फॉर्मेशन तो नहीं डाल दिया। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.